मानिनी प्रधान मंत्री जी को नमस्कार मैं भावन जलाल केंगे विद्याले आयाईपी देरादूर की छात्रा आपसे पूछना चाहती हूं कि तथ्यों के मूल्यांकन के अनुसार हमी है ज्यात होता है कि 20 प्रतिशत सपलता इंट्यलिजिंस कोशन के कारण और 80 प्रतिशत मौद है आपसे गुजारिश है कि आप हमें एक्यू और आइक्यू में समानान प्लाण कैसे बठाएं मैं सलादे ताकि आगे आने वाली बार्वी पूट की परिक्षाएं और जीवन में आगे आने वाली सभी परिक्षाओं में हम अच्छे अंको से उत्ति जान हों IQ और EQ, यह हम लोगों ने सुना है, लिकिन किसों को पूछो के भी IQ क्या है, EQ क्या है, नहीं मुलें, इंटलिजन्ट है IQ, EQ क्या है, तो यार सुना है, होगा कुछ, कुछ emotional, emotional, कुछ चलता है, मैं बड़ी सराल रित से बताता हूं आपको, एक तो यह बताये जाता है, कि IQ का खिलने का जो सबसे बड़ा अफसर होता है, जो विज्ञान से संबंदी लोगों का कहना है, कि जाता से जाता पांच साल के पहले ही, यह सब अल्रेडी पनपनश हो जाता है, बात में तो उसका प्रगटी कनन होता है, कोई बालक अपनी माँ उसको जुले में सुला करके गई है, और उसको सुला करके उस जुले के उपर एक गुंगुरू बंदा हुआ है, और माँ ऐस तो आपने देखा होगा वो बच्चा ये देखता है तो मेहने तीन मेहने पाइट मेने का बच्चा होगा वो देखता है कि माने ऐसा किया तो गुंगुरु की आवाज आई अब मा तो अपने काम में लग गई लिकिन वो पने पैर उपर करकर ए उस तक पहुंचने की कोशिश क करता है का कि गुंगुरु बज्जा आए, that is IQ, समझाया, उस बच्चे ने तीन महने बच्चे ने उसको पकट लिया, और उस गुंगुरु उसने कोशिश करता है, सोये सोये, पैर मार के उपर उपर कोशिश करता रहेगा, और रोएगा नहीं, कुछ नहीं करेगा, उस ही में क्योंकि उसने देखा है कि मा ने ऐसा किया ता, गुंगुरु की आवाज आई थी, जो अच्छी लगी थी, उसी को करता है, वो हो गया IQ, अम बाल दीचे, मा को बहुत काम है, बेटे को सो जाए तो अच्छा है, तो बढ़िया सा आवाज हो किसी की, बहुत अच्छा गाना सिड़ी हो, वो जुले के पास लगाते हैं, ताकि वो गीत बजेगा, तो बच्छा सो जाएगा, लेकिन बढ़िया से बढ़िया गाई का हो, बढ़िया से बढ़िया शब्द हो, बढ़िया से बढ़िया संगीत हो, लेकिन बच्छा रोना बन नहीं कर रहा है, लेकिन मा और कीचन से दोड़कर आती हैं, अपना टेपर कडर बंद करती हैं, और खूद अपनी फटी आवाज से, ऐसे ही गाना शुरू करती हैं, बच्चा सोजाता है, यह है उक्यू, और यह जो उसके इमोशन से हैं, आवाज नहीं, शब्द नहीं, लहजा नहीं, सुर नहीं, स्वर IQ और EQ दोनों का जिन्दगी में संतुलित विकास अनिवार्या है और ये भी सही है कि EQ का बहुत बड़ा रोल होता है EQ इंश्पिरेशन का सबसे बड़ा स्रोत होता है रिस्क लेने की केपेसिटी भी EQ से आती है अब ये EQ कैसे बढ़ता है अगर हम ब्लड डोनेशन करने जाते हैं तो चलो भए किसे ने कहा था सब ब्लड डोनेशन मैं कर रहा हूं लेकिन मैं जब ब्लड डोनेशन करता हूं लेकिन पता चलता है कि यार मैं उसको पहचानता था मेरा ब्लड तो उस दिन उसको काम आ गया उसकी जिन्दगी बन गई मेरा IQ EQ में कंवर्ट हो गया क्यों मेरा इमोशनल बांडिंग था हम जितनी संवेदनाओं से जुड़ी हुई चीजों से जुड़ते हैं आपने देखा होगा मैंने एक बार एक टीचर से पूछा था ऐसे ही बाते कर रहा था तो उनका एक नियम था कि वो किसी बच्चे का जन्मदीन हो त करते थे कि तुम आज अपने परिवार के साथ और्फनेज में जाकर आओगे या किसी बृद्धास्रम में जाकर क्या आओगे या किसी अस्पताल जाकर आओगे लेकिन स्कूल आने से पहले तुम्हारा जन्मदीन मैं तब मानूंगा कि तुम जाकर क्या हो उन्होंने अपन क्लास के बच्चों को आदर डाली थी तो मैंने उसे पूशा कि आप इसके पीशे आपका लोजिक क्या है उसने अगा सहब मैं तो उसके IQ के लिए इस क्लास में बहुत कुछ कर लूँगा लिकि वो उसकी जिन्दिकी में उतना काम नहीं आएगा लेकिन उसका emotional bonding उसकी संवेदनाओं का पिस्तार होना जरूरी है और इसलिए मैं बच्चों का जन्मदीन क्लास रूम में ताली बजा करके केक काट करके चोकलेट बाट करके नहीं करता हूँ मैं उसको जहां दर्ज है दूख है पिड़ा है संवेद्रा है उस जागा पर जाने के लिए प्रेरीद करता हूँ और वो उस दिन जन्मदीन होने के कारण भहत ही self-conscious होता है उसकी सारी मनस्तिती स्वकेंद्रीद होती है और इसलिए वो जो भी करता है वो बहुत ताकत के साथ रजिस्टर होता है और इसलिए मैं आगर करता हूँ कि जिस दिन उसके सबसे जागरत अवस्ता है उस दिन उसको इन संवेद्राओं से जोड़ू मैं समयता हूँ कि हमारे लिए बहुत आवश्यक है कि हम जीवन में ऐसा कुछ समय ऐसे लोगों के बीच में बिताएं कभी उनको पूछें तो हमने कभी हमारी जो अख़बार डालने के लिए आता होगा न कभी उसका नाम नहीं पूछा होगा दो दिन नहीं आये तो कभी नहीं पूछा होगा करे भाई तुम बीमार तो नहीं थे क्या हो गया कभी अग्जाम होई तो आपने उसको नहीं पूछा होगा अच्छा आपके बैक्चों भी अग्जाम होती होगी कैसे करते हैं आप नहीं पूछा होगा दूद देने वाला घर में बेचने दूद बेचने वाला जो सुभे दूद देने आता है हमको नाम भी पता नहीं होगा उसका नाम क्या है जिस जो ड्राइवर हमें स्कूल ले जाता है हम 20 22 25 बच्चे स्कूल में बैठते हैं हमारे में से किसी को इस ड्राइवर का नाम मालूम नहीं होगा इतना ही पता होगा ड्राइवर भाई ड्राइवर अंकल कभी पूछा क्या यहां कैसे आये बच Q बहुत ही lud झार्पन हो जाता है जो हमारी जिंदीगी के... एक Sense of Mission जिसको कहें Sense of Mission को बनाने में को बहुत बढ़ा role play करता है और IQ success दे सकता है लेकिन Sense of Mission के देने में UK कई बहुत बढ़ा role करता है और हम ने अभी भावकों ने टीचर्स ने एक्यू के प्रती लगातार फोकस रखना चाहिए तब जाकर के खेल के मैदान में प्रतिस्परधी को मात दे दी विजय निश्चित हो गई लेकिन प्रतिस्परधी अगर गिर गया तो मैं अपने विजय की चिंता किये भी ना उसकी बिमारी उसकी तकलीब में प लेकिन मेरी मानवी संबेदना कहती है रहे छोड़ो खेल वो गिर गया है मैं पहले इसकी मदद कर दू वो यू क्यू आपको जिन्दिगी के बहुत बड़ी ताकत देता है और इसलिए हमने उस दिशा में प्रयास करना चाहिए